Hello दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Gmail में दिए हुए एक नए फीचर के बारे में, जो कि काफ़ी लोग नहीं जानते। जो लोग Gmail का यूज़ करते हैं वो तो जानते होंगे कि वो कौन सा फीचर है जो Gmail में ऐड हुआ है, लेकिन ज़्यादातर लोग बिल्कुल भी नहीं जानते। लेकिन ये सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है जो Gmail में ये फीचर ऐड हुआ है। और दोस्तों इस फीचर की मदद से आप ऑनलाइन क्लासेस या फिर अपने फैमिली से या फिर अगर आप आउट ऑफ कंट्री में हो और वहाँ पे अगर आप वहाँ से कॉल करना चाहते हो तो क्या होता है दोस्तों, अगर आप व्हाट्सएप से या ईमो या स्काइप मतलब किसी भी मैसेंजर से अगर कॉल करते हो वीडियो, तो क्या होता है वहाँ पे सब कुछ ब्लॉक होता है। तो ये सब यूज़ करने के लिए क्या होता है दोस्तों, आपको वीपीएन का यूज़ करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों Gmail में एक ऐसा फीचर ऐड हुआ है जिसकी मदद से आप ये सब कुछ कर सकते हो बहुत ही आसानी से, बिना किसी वीपीएन के, बिना किसी रुकावट के। Full HD high definition call meeting हर चीज़ यहाँ से कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों ये सब जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। अगर आपने स्किप कर दिया तो दोस्तों आपको समझ में नहीं आएगा, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने मेरे M tech Munawwar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जो सब्सक्राइब का लाल बटन उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लो और साथ में जो बेल आइकन का जो बटन है दोस्तों उसको भी क्लिक करके ऑल पे कर लो नई वीडियो की अपडेट के लिए। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो Gmail है जो हम सभी के मोबाइल में होता है, हम क्या करेंगे Gmail को यहाँ पे ओपन कर लेंगे पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम जो Gmail है उसको हम ईमेल के लिए यूज़ करते थे। यहाँ पे आप देख सकते हो सभी ईमेल यहाँ पे हम इसके लिए ईमेल के लिए यूज़ करते थे। लेकिन अब यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे मेल के साथ साथ में एक ऑप्शन यहाँ पे और ऐड हो गया। यहाँ पे एक साइड में आपको नीचे मेल और दूसरे साइड में यहाँ पे मीट है, मीट का ऑप्शन नज़र आ रहा है, जो कि इसके ऊपर एक एप्लीकेशन भी आपको मिल जाएगी सेपरेट। लेकिन यहाँ पे हमें Gmail के अंदर ही ये ऑप्शन इनेबल मिल गया है। तो चलिए हम इसे क्या करते हैं, ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे मीट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह सा इंटरफेस का आ गया है। बहुत ही सिंपल सा इसका इंटरफेस है, कुछ ज़्यादा इसमें मतलब नहीं है कि आपको समझ में ना आए। तो आपको करना है क्या है, यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे न्यू मीटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है स्टार्ट एंड इंस्टेंट मीटिंग, इस पर क्या करना है, क्लिक करना है। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे अभी कुछ ही सेकेंड में क्या होगा, जो मीटिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी, जिसे आप मतलब कॉल भी कह सकते हो। तो अभी ये कुछ ही सेकेंड में भी स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मीटिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गई है। और अब यहाँ पे क्या करना है दोस्तों कि ये मतलब स्टार्ट हो गया है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक ऑप्शन है ब्लू कलर में शेयर इनवाइट का। तो इस पर क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे किसी भी मैसेंजर पे या फिर व्हाट्सएप पे या फिर मैसेज पे, जिस पे चाहे आप इसका लिंक जो है शेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, व्हाट्सएप पे इसे शेयर करता हूँ। तो यहाँ पे आप जितने चाहे उतने लोगों को शेयर कर सकते हो। फिलहाल तो मैं एक को शेयर करता हूँ, जैसे कि अपने नंबर पे यहाँ पे शेयर करूँगा। तो जैसे यहाँ पे मेरा दूसरा नंबर है उस पर मैं यहाँ पे शेयर करता हूँ।
तो यहाँ पे जो लिंक है वो यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ से क्या करें, हम सेंड कर देंगे। तो अब क्या करें दोस्तों, अब हमें क्या करना है कि लिंक तो हमने शेयर कर दिया। अब यहाँ पे आप सेकंड मोबाइल पे भी देख सकते हो, यहाँ पे लिंक यहाँ पे आ गई है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे तुरंत इसे बैक कर देना है, अपने मीटिंग पे चले जाना है वापस से। अब यहाँ पे हमने जिसको शेयर किया है वो, वो क्या करेगा, इस क्लि-, इस लिंक पे यहाँ पे क्लिक करेगा। तो जैसे यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करेगा दोस्तों तो ये ऑटोमेटिकली मतलब यहाँ पे ज्वाइन का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे यहाँ पे ज्वाइन के ऑप्शन पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो हमारी मीटिंग है यहाँ पे ये एडमिट का ऑप्शन आ गया। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे जो कॉल है वो यहाँ पे देख सकते हो आप कनेक्ट हो गई है। और यहाँ पे आप क्वालिटी भी देख सकते हो, जो मतलब कॉल की जो क्वालिटी है यहाँ पे एच डी रेजोल्यूशन में मतलब यहाँ पे कॉल यहाँ पे आप देख सकते हो, जो कि मतलब यहाँ पे जो जीमेल में जो दिया हुआ है जो मीट का जो ऑप्शन, इसके अंदर बहुत ही मतलब हाई रेजोल्यूशन में मतलब आपको यहाँ पे कॉल मिल जा रही है। और दोस्तों ये यहाँ पे आप देख सकते हो ये सभी ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो जो वीडियो है आपका मतलब सामने वो ऑफ हो जाएगा। और यहाँ पे जो वॉइस पे क्लिक, वॉइस पे क्लिक करोगे जो वॉइस है वो आपकी यहाँ पे ऑफ हो जाएगी। मतलब दोनों ही तरफ आप यहाँ पे वॉइस को या वीडियो को ऑफ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ऊपर की तरफ आप देखोगे जो आइकॉन है उसको क्लिक करोगे तो यहाँ से आपका जो बैक कैमरा जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों उसी के बाजू में यहाँ पे स्पीकर का ऑप्शन है। अगर आपने एयरफोन लगा के रखा है तो अगर इस पर क्लिक करोगे तो जो आपकी जो वॉइस है वो यहाँ पे बाहर आने लग जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे तीन डॉट पे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे स्क्रीन शेयर है और मैसेज का है यहाँ पे, और सीसी मतलब यहाँ पे आप सभी ऑप्शन देख सकते हो। जैसे यहाँ पे मैसेज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप मैसेज कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप चाहो तो अपना जो आ, स्क्रीन शेयर है वो भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे क्या करता हूँ, जैसे स्क्रीन शेयर करना चाहता हूँ, जैसे कि आ, बहुत से लोग मतलब किसी को कुछ समझाना चाहते हैं वो समझ नहीं पाते, तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो कि मतलब अपना जो स्क्रीन है उसको शेयर करके मतलब सामने वाले को समझा सकते हो कि वो मतलब किस तरह से मतलब आ, आपको इस सेटिंग के बारे में समझाना चाहते हो या किसी चीज़ को इंस्टॉल कराना चाहते हो, तो आप मतलब इस शेयरिंग के मदद से आप मतलब सामने वाले के मोबाइल में मतलब सभी काम कर सकते हो। अगर आप अपना स्क्रीन शेयर करते हो तो बहुत ही ईजी से मतलब यहाँ पे ये सब काम आप कर सकते हो। तो ये भी मतलब इसके अंदर बहुत ही कमाल का फीचर है, जिसकी मदद से आप मतलब सामने वाले के आ, मोबाइल में कुछ भी मतलब इंस्टॉल करा सकते हो या फिर कोई सेटिंग है उसको सेट कर सकते हो, सही से कर सकते हो। तो बहुत ही मतलब यूज़फुल फीचर है ये भी। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे जैसे स्टॉप करेंगे तो क्या होगा, मतलब जो स्क्रीन शेयर है वो स्टॉप हो जाएगा।
और यहाँ पे जो सीसी का ऑप्शन है इस पर जब क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जैसे सामने वाला भी इसको क्लिक करके रखा है, तो अगर आप इंग्लिश में बात कर रहे हो और आपको कुछ समझ में नहीं आया तो अगर वो इंग्लिश में बात कर रहा है तो यहाँ पे वो अगर हेलो बोलता है तो हेलो लिख के आएगा। और जैसे कि यहाँ पे कुछ और बोलता है इंग्लिश में, जैसे कि यहाँ पे how are you बोलता है तो वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो लिख के आ रहा है how are you. तो मतलब इस तरह से मतलब अभी तो फ़िलहाल यहाँ पे इंग्लिश में ही यहाँ पे आ रहा लिख के, हो सकता है आगे मतलब यहाँ पे और भी लैंग्वेज यहाँ पे ऐड हो जाए, अभी तो यहाँ पे इंग्लिश में ही है। तो मतलब दोस्तों यहाँ पे सभी ऑप्शन भी बहुत ही यूज़फुल है। और कॉल की क्वालिटी आप देख सकते हो, मतलब जो कॉल की जो क्वालिटी है बहुत ही ज़बरदस्त है। और दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आ, हमने जिसको कॉल किया, अगर वो यहाँ से लेफ्ट होना चाहता है तो वो यहाँ से हो सकता है, जैसे कि उसने कॉल कट कर दी। लेकिन अगर आपने अगर अभी तक डिस्कनेक्ट नहीं किया है तो जिसको आपने कॉल किया था या फिर जिसको आपने लिंक भेजा था वो उस लिंक पे फिर से क्लिक करेगा और यहाँ पे जॉइंट पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे फिर से ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो फिर से ऐड हो गया। तो इस तरह से दोस्तों मतलब सामने वाला अगर डिस्कनेक्ट हो जाता है तो फिर से उस लिंक पे क्लिक करके ऐड हो सकता है अगर आपने डिस्कनेक्ट नहीं किया है। और यहाँ पे अगर आप मतलब मिनिमाइज़ कर देते हो अपना, मतलब जैसे होम स्क्रीन को दबाते हो मिनिमाइज़ कर देते हो, लेकिन आपका कॉल डिस्कनेक्ट नहीं होगा जब तक आप यहाँ से डिस्कनेक्ट नहीं करेंगे। जैसे आप यहाँ पे कॉल को डिस्कनेक्ट करेंगे तो जो भी आपसे कनेक्टेड रहेंगे वो सभी क्या होंगे, यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएंगे आपसे। और दोस्तों यहाँ पे अगर आप यहाँ पे ग्रुप मीटिंग करना चाहते हो, जैसे दोस्तों से या फिर फैमिली से या फिर अपने किसी भी स्टाफ से या फिर स्टूडेंट से, तो उसी तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पे न्यू मीटिंग पे क्लिक करना है। और यहाँ पे स्टार्ट मीटिंग पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले आप यहाँ पे मीटिंग में ऐड हो जाओगे। तो उसके बाद यहाँ पे उसी तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पे शेयर इनवाइट पे क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा लिंक को शेयर करने का। आप जिस पे भी चाहे उस पे यहाँ पे शेयर कर सकते हो, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक मैसेंजर या फिर और किसी भी आ, मैसेजिंग चैट पे आप क्या कर सकते हो कि लिंक को जो है सेंड कर सकते हो। यहाँ पे आप जितने चाहे उतने लोगों को यहाँ पे ऐड कर सकते हो लिंक को सेंड करके, मतलब आप यहाँ पे कितने भी लोगों को यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, बस सेंड कर देना है यहाँ पे सिंपल, और कुछ नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, सेंड करने के बाद वापस से आपको बैक चले जाना है अपने मीटिंग पे। तो यहाँ पे लिंक सेंड हो गया, अब क्या करना है, यहाँ पे बैक आ जाना है। और उसके बाद यहाँ पे जिस जिसके पास जो भी लिंक गई होगी वो क्या करे, जैसे ही उस लिंक पे जैसे क्लिक करेगा, मतलब आप जितने भी बंदे लोग को यहाँ पे लिंक सेंड करोगे वो जैसे जैसे लिंक पे क्लिक करता जाएगा और ज्वाइन करता जाएगा, आपके पास यहाँ पे एडमिट का ऑप्शन आता जाएगा। और सारे के सारे जो भी आपके फ्रेंड्स या फैमिली या फिर जो भी स्टूडेंट्स वगैरह या फिर आप जिससे भी मतलब मीटिंग करना चाहते हो सभी के सभी यहाँ पे ऐड होते चले जाएंगे। और दोस्तों ये सभी के लिए मतलब बहुत ही यूज़फुल है। जो लोग आउट ऑफ कंट्री होते हैं, जहाँ पे मतलब व्हाट्सअप हो या फिर ईमो या फिर फेसबुक मैसेंजर या इंस्टाग्राम, मतलब सभी कॉल जो होती है ब्लॉक होती है और जिसको मतलब यूज़ करने के लिए वहाँ पे वीपीएन का यूज़ करना पड़ता है। तो दोस्तों ये जो फीचर है जीमेल में दिया हुआ गूगल मीट का, ये उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, जो कि बिना वीपीएन के, बिना किसी रोक टोक के मतलब बहुत ही क्लियर और अच्छी मतलब जो HD call है वो यहाँ पे मतलब मिल जाती है। तो दोस्तों अगर आप में से कोई भी आउट ऑफ कंट्री हो तो यहाँ पे आप Gmail में दिए हुए इस Google Meet के ऑप्शन से HIGH DEFINITION video call या फिर वॉइस कॉल को कर सकते हो बहुत ही आसानी से, जो कि बहुत ही स्मूथ चलेगा और किसी भी वीपीएन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको।
तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि Gmail में जो ऑप्शन दिया हुआ वो कितना यूजफुल है दोस्तों, और सभी के लिए यूजफुल है दोस्तों। इससे आप HIGH DEFINITION मतलब वीडियो कॉल कर सकते हो, मीटिंग, क्लासेस, हर चीज़ कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दो। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और साथ में जो बेल आइकन का जो बटन है दोस्तों उसको क्लिक करके ऑल पे कर लो नई वीडियो की अपडेट के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।